वीवर्स ये स्टूडेंट ना video game खेलते खेलते गेम की दुनिया में चले जाते हैं और उन कैरेक्टर्स में कन्वर्ट हो जाते हैं जो उन लोगों ने गेम स्टार्ट होने से पहले सेलेक्ट किए थे। लेकिन अब इस गेम की दुनिया में उन्हें बहुत ही ज़्यादा खतरनाक और जानलेवा लेवल्स को पार करना पड़ेगा और तभी वो सब गेम से बाहर निकल पाएँगे। तो अब पता करना है कि क्या वो सब जंगल के डेंजरस क्रिएचर से बचते हुए उन डिफ़िकल्ट लेवल्स को पार कर पाते हैं या फिर हमेशा के लिए उसी गेम में फंसे रह जाते हैं। और हम सिर्फ़ देखेंगे नहीं, बल्कि उन स्टूडेंट्स की हेल्प करेंगे उन सारे जानवरों को बीट करने में। कहानी की शुरुआत में हमें एक बीच का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर किसी आदमी को एक video game गिरी पड़ी मिलती है। वो आदमी उसे उठा लेता है और अपने घर पर लेके आ जाता है। उस आदमी ने तो video game अपने बेटे को दे दी थी, क्योंकि ये ऐसा टाइम था जब video game का क्रेज काफ़ी बढ़ गया था और बच्चा बच्चा वीडियो गेम्स का दीवाना हुआ करता था। उस आदमी के बेटे का नाम एलेक्स था, लेकिन एलेक्स उस पुराने वाले video game जिस पर Jumanji लिखा हुआ होता है, उसे साइड में रख देता है और अपना नया video game खेलता रहता है। रात होने पर जब एलेक्स सोने जाता है तो उसे उस पुराने वाले video game से कुछ आवाज़ें सुनाई देने लगती हैं और जब वो उस गेम को खोल कर देखता है तो उसके अंदर एक video game का कार्ट्रिज होता है और ये चीज़ एलेक्स को एकदम खुश कर देती है। तो वो उस कार्ट्रिज को अपने कंप्यूटर में लगाता है, तभी उसके कमरे से रोशनी चमकने लगती है और वो अब शायद से video game खेलने में बिज़ी हो गया था। अब यहाँ पूरे 21 साल बीत जाते हैं और हमें एक लड़का दिखाया जाता है जिसका नाम स्पेंसर होता है। स्पेंसर काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट होता है, पर उसी के साथ साथ वो काफ़ी डरपोक भी था और स्पेंसर के भोलेपन का फ़ायदा उसके दोस्त उठाते हैं अपना होमवर्क स्पेंसर से कराकर। तभी स्पेंसर को वही लड़का कॉल करता है जो उससे होमवर्क कराता था। उसका नाम फ्रेज होता है और वो स्पेंसर को फ्रीक हाउस के यहाँ पर बुलाता है। ये घर एलेक्स का ही था जो 21 साल पहले गायब हो चुका था और तब से ये घर एकदम से भूतिया बन गया था। एलेक्स के डैड भी एकदम से पागल हो गए थे और वो किसी को भी अपने घर में नहीं आने देते थे। इसके बाद हमें स्पेंसर का स्कूल दिखाया जाता है जहाँ पर वो पढ़ा करता था। स्कूल का प्रिंसिपल दो लड़कियों को जिनका नाम बेथनी और मार्था होता है, उन्हें पनिशमेंट के लिए एक रूम में भेज देता है, जिनके साथ स्पेंसर और फ्रेज भी जाते हैं, क्योंकि फ्रेज ने स्पेंसर से ज़बरदस्ती होमवर्क कराया था। उन चारों को तो कमरे की सफ़ाई करने की पनिशमेंट दी जाती है। काम करते करते स्पेंसर को वही video game मिल जाता है जो कि एलेक्स खेला करता था। दरअसल एलेक्स के गायब होने के बाद एलेक्स के फादर ने स्कूल वालों को ये video game डोनेट कर दी थी। स्पेंसर उस video game को चालू करता है और चारों video game खेलना स्टार्ट कर देते हैं। सबसे पहले वो video game में अपना अपना कैरेक्टर चूज़ करते हैं और जैसे ही video game चालू होती है, वो सारे लोग अचानक गायब होने लगते हैं और देखने पर तो ऐसा लग रहा था कि वो सारे लोग video game के अंदर खींचे चले जा रहे थे। वो चारों सच में video game के अंदर चले गए थे और अपने अपने चूज़ किए गए कैरेक्टर्स में कन्वर्ट हो गए थे। स्पेंसर ने जिस कैरेक्टर को चूज़ किया था उसका नाम ब्रेवस्टोन था और स्पेंसर तो उसी के कैरेक्टर में एकदम से कन्वर्ट हो गया था। ब्रेवस्टोन काफ़ी ज़्यादा पावरफुल और बहादुर था। यहाँ दूसरी तरफ़ फ्रेड ने जिस कैरेक्टर को चूज़ किया था उसका नाम मूस था और वो एक जियोलॉजिस्ट और वेपन कैरियर था। मार्था ने जिस कैरेक्टर को चूज़ किया था उसका नाम रूबी राउंड हाउस था और वो इस दुनिया में एक कमांडो है और मार्था की फ्रेंड बेथनी एक मेल में कन्वर्ट हो गई थी जिसका नाम शर्ली होता है और वो एक बहुत ही इंटेलिजेंट साइंटिस्ट होता है। पर उन सारे लोगों को अभी भी बिलीव नहीं हो रहा था कि वो video game के अंदर आ चुके हैं। उन सभी के हाथ पर तीन निशान थे जो कि उन सभी की लाइफ लाइन होती है, यानी कि उन सभी के पास इस गेम में तीन तीन चांस थे। सरली जब एक नदी के किनारे खड़ा रहता है, तभी उसके पीछे से एक बड़ा सा हिप्पोपोटामस आकर उसे पूरा खा जाता है। लेकिन शर्ली आसमान से वापस आकर नीचे गिर जाता है, क्योंकि उसके पास इस गेम में तीन चांस थे, जिसमें से एक चांस खत्म हो गया था। वो हिप्पोपोटामस तो अभी भी वहीं पर था और वो बाकी सभी पर भी हमला करता रहता है। सभी अपनी जान बचाकर तेज़ी से जंगल की तरफ़ भागते हैं। तभी वहाँ पर एक गाड़ी आ जाती है, जिसमें कि एक आदमी बैठा हुआ होता है। वो जल्दी से सभी को अपने गाड़ी में बैठने के लिए कहता है, ताकि वो बड़ा सा हिप्पो उन पर हमला न कर सके। दरअसल वो आदमी इस गेम का एक गाइड था, जो ब्रेवस्टोन और बाकी सभी को गेम्स के रूल बताता रहता है। वो गाइड बताता है कि इस जंगल का नाम Jumanji है और अगर उन सभी को यहाँ से बाहर निकलना है तो उन्हें गेम्स के डिफरेंट लेवल को कंप्लीट करना पड़ेगा। वो गाइड उन्हें एक आदमी के बारे में बताता है, जिसका नाम बेन था और वो जंगल में एक बहुत ही पावरफुल हीरा ढूंढ रहा था, जो कि एक बड़े से जगवार की मूर्ति पर था। दरअसल वो हीरा पूरे जंगल का संतुलन बनाए रखता था, पर बेन ने जैसे ही वो हीरा जगवार की आंख से निकाल दिया तो वो पूरा जंगल श्रापित हो गया और जंगल के सारे जानवर बेन के कंट्रोल में आ गए। लेकिन एक रात उस गाइड ने चुपके से जाकर बेन से वो हीरा चुरा लिया था और अब वो गाइड उस हीरे को ब्रेवस्टॉर्म को दे देता है और अब उन सबको मिलकर उस हीरे को वापस से जैगवार की आंख पर लगाना पड़ेगा और उसके बाद ज़ोर से Jumanji चिल्लाना पड़ेगा। ये करने पर ही वो सब गेम से बाहर निकल पाएंगे। लेकिन चीजें इतनी आसान भी नहीं थी। उन सबको वहां तक पहुंचने के लिए बहुत सारे डेंजरस लेवल को पार करना पड़ेगा। वो गाइड उन्हें एक मैप भी देता है जो कि आधा अधूरा था और बाकी के हिस्से के बारे में ब्रेवस्टॉर्म को खुद ही पता लगाना था। तभी उन सभी पर बेन के बहुत सारे लोगों ने हमला कर दिया था। वो तो ब्रेवस्टॉर्म और उसके दोस्तों पर लगातार गोलियां चलाते जा रहे थे। तभी रूबी को एक गोली लग जाती है और वो मर जाती है, लेकिन उनके पास तीन लाइफ लाइन थी जिससे कि रिवाइव होकर वो वापस से नीचे आ जाती है। ब्रेवस्टॉर्म नोटिस करता है कि रूबी के हाथ पर जो तीन लाइंस थी अब वो दो ही बची हैं। सरली के हाथ पर भी दो ही लाइंस हैं, यानी कि इसका मतलब साफ साफ था कि अगर उनकी तीनों लाइफ लाइंस खत्म हो गई तो वो हमेशा के लिए इसी गेम में फंसे रह जाएंगे। इसके बाद वो सब अपने आगे की जर्नी में निकल जाते हैं। रास्ते में तो ब्रेवस्टॉर्म और मूस के बीच में बहस हो गई थी, तो वो एक दूसरे से झगड़ा करने लगते हैं और मूस ब्रेवस्टॉर्म को पहाड़ी से नीचे फेंक देता है, जिससे कि ब्रेवस्टॉर्म की एक लाइफ लाइन खत्म हो जाती है और वो रिवाइव होकर वापस आ जाता है। काफी डिस्कशन के बाद वो सब डिसाइड करते हैं कि वो आपस में नहीं लड़ेंगे। इसके बाद वो सब एक मैप का यूज करके मार्केट में आ जाते हैं, जहाँ तरह तरह की चीजें मिलती थी। तभी ब्रेवस्टॉर्म के सामने एक बच्चा आता है और उन्हें अपने साथ चलने के लिए कहता है। वो सब एक टेंट की तरफ आ जाते हैं, जिसके अंदर एक छोटा सा बॉक्स रखा हुआ था। वो बच्चा उन्हें बताता है कि ये एक टाइप की पहेली है जिसे उन्हें मिलकर सॉल्व करना होगा। ब्रेवस्टॉर्म जब उस बक्से को खोलता है तो उसके अंदर से एक बड़ा सा ब्लैक माम्बा निकल जाता है, जो कि अगर किसी को भी काट लेना तो वो एक मिनट के अंदर ही अंदर मर जाएगा। मूस जो कि एक जियोलॉजिस्ट था, उसे जानवरों के बारे में बहुत कुछ पता था, तो वो टॉम को उस सांप से बचने का रास्ता बताता है। उन्हें लग रहा था कि बॉक्स में नक्शे का दूसरा हिस्सा होगा, इसीलिए उस सांप को बाहर निकालना ज़रूरी था। तो अब ब्रेवस्टॉर्म मूस के बताए गए प्लान के अकॉर्डिंग उस बॉक्स को खोल देता है और जब वो सांप उन पर अटैक करने जा रहा होता है तो ब्रेवस्टॉर्म उसे पकड़ लेता है और मौका देखकर मूस उस सांप के दोनों जहरीले दांत निकाल देता है। सांप से बचने के बाद जब वो उस बॉक्स में देखते हैं तो उन्हें वहाँ पर मैप का दूसरा हिस्सा नहीं, बल्कि एक चिट्ठी मिलती है। उस पर लिखा होता है कि जैसे ही वो हाथी को देखे, वो चढ़ाई करना स्टार्ट कर दे। इसके बाद जब वो सब वहाँ से जाने लगते हैं तो उन्हें बैन के आदमियों ने घेर लिया था। बैन भी उन्हें पकड़ने के लिए खुद वहाँ पर आ गया था। तभी ब्रेवस्टॉर्म और बाकी सभी को एक आदमी बचा लेता है और अपने साथ एक सेफ़ जगह पर लेके आ जाता है। वो आदमी और कोई नहीं, बल्कि एलेक्स होता है, जो कि 21 साल पहले इस गेम में आया था और अब तक एलेक्स उस गेम के लेवल्स को पार नहीं कर पाया था। ब्रेवस्टॉर्म और बाकी सभी को पता चलता है कि एलेक्स की दो लाइफ लाइन खत्म हो चुकी हैं, यानी कि उसके पास सिर्फ़ अब एक ही चांस है और अगर वो भी चले गया तो एलेक्स हमेशा हमेशा के लिए इसी गेम में फंसा रह जाएगा। ब्रेवस्टॉर्म और उसके दोस्त जो नक्शा ढूंढ रहे थे, वो कोई पेपर नहीं था, बल्कि एलेक्स ही वो नक्शा था जो उन्हें लिटरली बता सकता था कि आगे क्या करना है। वो सब एलेक्स को भरोसा दिलाते हैं कि इस बार वो अपने घर पर सही सलामत पहुँच जाएगा। एलेक्स उन सभी को बताता है कि नेक्स्ट लेवल तक जाने के लिए उन्हें एक हेलीकॉप्टर की ज़रूरत है, जो कि उस बड़े से कारखाने में है। लेकिन वहाँ पर बैन के बहुत सारे सिपाही थे, जो कि उस जगह को प्रोटेक्ट करते थे। तो उनका ध्यान भटकाने के लिए रूबी वहाँ पर चली जाती है। ब्रेवस्टॉर्म और बाकी सब चुपके से उस कारखाने में आ जाते हैं। यहाँ रूबी अपने डांसिंग और फाइटिंग स्किल को कंबाइन करके उन सभी सिपाहियों को मारते रहती है और उन्हें एक ही बार में ढेर कर देती है। अब एलेक्स सभी लोगों को लेकर वहाँ से हेलीकॉप्टर में निकल जाता है, पर वहाँ बैन के और भी आदमी आ गए थे, जो कि उनके हेलीकॉप्टर पर हमला करने लग जाते हैं। उनके हेलीकॉप्टर को काफ़ी ज़्यादा डैमेज हुआ था तो वो सीधा एक पहाड़ी के अंदर चले जाते हैं। लेकिन वहाँ पर तो बहुत सारे गेंडे उनके पीछे लग गए थे। वो गेंडे तो उनके हेलीकॉप्टर पर हमला भी करते रहते हैं, जिसकी वजह से हेलीकॉप्टर थोड़ा सा डैमेज हो गया था और वो तो ऊपर ही नहीं उड़ पा रहा था। लेकिन ब्रेवस्टॉर्म कैसे भी करके ऊपर जाकर उस ब्लेड को ठीक करता है और अब वो हेलीकॉप्टर काफ़ी ऊँचा उड़ने लगता है। लेकिन अभी तो सिर्फ़ मुसीबतों की शुरुआत ही हुई थी। तभी अचानक मूस के बैग से वो हीरा नीचे गिर जाता है और अब जब ये बात उन्हें पता चलती है तो उन्हें वो हीरा वापस लेने जाना ही पड़ेगा। ब्रेवस्टॉर्म मूस को नीचे ढकेल देता है, जिससे कि वो सारे गेंडे मूस पर हमला करने चले जाते हैं। ब्रेवस्टॉर्म को एक चांस मिल गया था और वो उस हीरे को लेकर वापस हेलीकॉप्टर में आ जाता है। मूस को यहाँ पर उन गेंडों ने मार डाला था और उसकी एक लाइफ लाइन खत्म हो गई थी। मूस जब रिवाइव होकर ऊपर से गिर रहा था तो एलेक्स ने हेलीकॉप्टर को उल्टा करके मूस को बचा लिया था और अब वो सब वहाँ से बचकर बाहर निकल जाते हैं। ब्रेवस्टॉर्म जब रूबी से बात कर रहा होता है तो वो बताता है कि वो असली ज़िंदगी में मार्था को पसंद करता था। यहाँ ब्रेवस्टॉर्म जो कि असली दुनिया में स्पेंसर होता है, वो जब रूबी से अकेले में मिलता है तो स्पेंसर उसे अपने दिल की बात बताता है कि वो मार्था को काफ़ी लाइक करता है। रूबी जो कि मार्था थी, वो अपनी असली लाइफ में काफ़ी अकेली रहती थी। स्पेंसर को ये जानकर काफ़ी खुशी होती है कि मार्था भी कहीं ना कहीं उसे लाइक करती थी, इसीलिए मार्था स्पेंसर का प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेती है। अब वो सब गेम के फाइनल राउंड में आ जाते हैं, जो कि एक बहुत बड़ा जंगल था और उसके बीचों बीच उन्हें जगवार की एक बहुत बड़ी मूर्ति दिखाई देती है, जहाँ तक उन सभी को पहुँचना था। पर उस मूर्ति की रक्षा असली जगवार करते थे और वो पूरे जंगल में फैले हुए थे। ब्रेवस्टॉर्म तो अकेले ही डिसाइड करता है आगे जाने का, और वो पेड़ों पर चढ़ जाता है, लेकिन ये ज्यादा देर तक नहीं चलने वाला था। ब्रेवस्टॉर्म का पैर फिसलने की वजह से वो नीचे गिर जाता है, जिससे कि वहाँ के जगुआर उसे मार डालते हैं। और अब ब्रेवस्टॉर्म के पास भी सिर्फ एक ही लाइफलाइन बची थी, तो वो सब अब दिमाग लगाते हैं और जंगल में अलग अलग टीम बनाकर फैल जाते हैं। लेकिन उस जंगल में बैन के आदमी भी आ गए थे। रूबी उन सभी से अकेले ही फाइट कर रही होती है और एलेक्स उन जगुआर्स का ध्यान भटकाता रहता है। मूस को उस जंगल में एक बड़ा सा हाथी मिलता है जिसके ऊपर वो बैठ जाता है, लेकिन अब वहाँ पर बैन भी आ गया था जो कि सरली को पकड़ लेता है। ब्रेवस्टॉर्म तो दुश्मनों की बाइक लेकर वहाँ पर पहुँच गया था, पर यहाँ बेन ने सरली के ऊपर गन तान दिया था और वो ब्रेवस्टॉर्म से वो हीरा मांग रहा था। ब्रेवस्टॉर्म ने तो साफ साफ कह दिया था कि उसके पास तो हीरा है ही नहीं, लेकिन तभी मूस उस बड़े से हाथी के ऊपर सवार होकर वहाँ पर आ जाता है जिसके हाथ में वो हीरा था। वो हाथी तो उन सभी जगुआर को मारकर दूर फेंकता रहता है, पर उसके ज्यादा हिलने की वजह से मूस के हाथ से वो हीरा नीचे गिर जाता है। रूबी तेजी से उस हीरे को लेने चली जाती है। तभी ब्रेवस्टॉर्म को वो चिट्ठी याद आती है जिस पर लिखा था कि अगर वो किसी हाथी को देखे तो वो चढ़ना स्टार्ट कर दें। इसके बाद ब्रेवस्टॉर्म अपनी बाइक का यूज करके पहाड़ पर चढ़ना स्टार्ट भी कर देता है। उस जगुआर की मूर्ति पर चढ़ना काफी मुश्किल था, पर ब्रेवस्टॉर्म कैसे भी करके वहां तक पहुंच जाता है। यहाँ रूबी को वो हीरा मिल गया था, तभी बेन वहां आकर अपने जादू का यूज करता है और बहुत सारे जहरीले सांपों को वहां पर बुला लेता है, जिससे कि रूबी पूरी तरीके से फंस गई थी। लेकिन रूबी के दिमाग में तो कुछ और ही प्लान चल रहा था। वो वहाँ के एक सांप से खुद को कटवा लेती है क्योंकि उसके पास अभी भी एक लाइफलाइन बाकी थी और अब वो वापस रिवाइव हो जाती है और आसमान से नीचे गिरने लगती है। ब्रेवस्टॉर्म भी उस जगुआर की मूर्ति पर पहुंच गया था और अब रूबी वो हीरा ब्रेवस्टॉर्म को दे देती है, जिसे कि ब्रेवस्टॉर्म उस जगुआर की आंख में डाल देता है। लेकिन इससे कुछ भी फर्क ही नहीं पड़ा था और तब उन्हें याद आता है कि उन्हें जोर से Jumanji चिल्लाना पड़ेगा, जिससे कि ब्रेवस्टॉर्म और बाकी सब Jumanji बोलते हैं और तब जाकर वो सब उस गेम का फाइनल लेवल कंप्लीट कर लेते हैं, जिससे कि वो पूरी जगह श्राप से मुक्त हो गई थी और बेन और उसके लोग पूरी तरीके से मिट्टी में मिल जाते हैं। और अब वहाँ पर वही गाइड आता है जो कि उन सभी का शुक्रिया अदा करता है इस पूरे जंगल को श्राप से मुक्त करने के लिए। वो एक एक करके सभी से हाथ मिलाता है और वो लोग गायब होकर वापस असली दुनिया में चले जाते हैं। वो चारों बाहर निकलकर जब एलेक्स के घर के पास जाते हैं तो वो देखते हैं कि वो भूत बंगला अब एक बहुत अच्छा घर बन चुका था। तभी वहाँ पर एक आदमी आ जाता है जो कि एक्चुअली एलेक्स था और तब एलेक्स बताता है कि जब उन सभी ने गेम को कंप्लीट किया तो गेम ने उसे वापस उसी टाइमलाइन में भेज दिया था जब वो गायब हुआ था। और अब एलेक्स ने शादी भी कर ली थी और वो शांति से रहने लगा था। यहाँ स्पेंसर और मार्था भी एक दूसरे को प्यार करने लगे थे और वो दोनों एक ब्यूटीफुल रिलेशनशिप में आ जाते हैं। उन चारों ने Jumanji गेम को पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर दिया था ताकि फ्यूचर में कोई भी उसके अंदर ना जा सके। और इसी के साथ हमारी ये स्टोरी यहीं पर खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी प्लीज कमेंट सेक्शन में बता दो। और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा हो ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि इससे मुझे काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए इसी तरीके की मजेदार स्टोरी ढूंढ के लाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सी या।